देखिए, आप सभी को आज मैं बड़ी अच्छी सूचना बताने वाला हूँ, तो इसलिए वीडियो को अंत तक आपको फॉलो करना है, देखना है स्टेप बाय स्टेप। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आप इस समय जिस प्रकार से डर रहे हैं, आप बिल्कुल डरे नहीं। उत्तर कुंजी प्रकरण की पूरी जानकारी हम आपको इसमें बताने वाले हैं, वीडियो में सारी चीज़ें आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को ज़रा और भी ग्रुपों तक पहुंचा दें जहां पे आप सभी साथी जुड़े हुए हैं, सभी तक सूचना पहुंच जाए। और अगर आप पहली बार आ, क्लिक किए हैं वीडियो तो आप पहले जा कर के सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहीं बगल बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन वगैरह जानकारी आपको मिलती रहे, क्योंकि आप जुड़े रहेंगे तो हमें टेंशन नहीं रहेगा कि किसी साथी तक सूचना पहुंची है या नहीं पहुंची है। और कोशिश करिएगा कि और भी साथियों तक पहुंचाइए ताकि और भी साथी जुड़े, जो बेरोज़गारी के दौर में अपनी बात उठाना चाहते हैं वो ज़रूर चैनल के साथ जुड़ जाए। तो चलिए क्रम से शुरू करेंगे, हम क्रम से आपको चीज़ें बताते हैं। सबसे पहली चीज़ ये डर वाली बात यह है कि पिछले तीन से चार दिनों में देखा गया है कुछ ऑर्डर्स के साथ जो है ग्रुपों में थोड़ी हलचल मची हुई है उत्तर कुंजी प्रकरण को लेकर के, कोई परेशान है, कोई निराश है, कोई हताश है। तो आप सभी को बता दें, सिर्फ एक ऑर्डर से आप पूर्व अनुमान नहीं लगा सकते किसी भी प्रकरण पे। माननीय न्यायालय में ऑर्डर हमेशा बदलते रहते हैं, जरूरी नहीं कि एक ऑर्डर आ गया तो आजीवन वही मान्य रहेगा। स्थितियां और परिस्थितियां तय करती हैं, ऑर्डर में परिवर्तन भी देखने को मिलता है, वो चाहे सर्वोच्च न्यायालय है, हाई कोर्ट डबल बेंच या सिंगल बेंच हो, कुछ ना कुछ परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। और सारे सिमिलर मैटर नहीं होते हैं, वो मैटर कहीं ना कहीं एक दूसरे से थोड़ा बहुत कोरिलेट करते हैं और सेम नहीं होते हैं। इस वजह से आप उसको लिए बहुत टेंशन ना लें, जो भी ऑर्डर चल रहे हैं उसको आप साइड में रखें, ठीक है। और यही वजह है कि मैंने ऐसे ऑर्डर्स के साथ कभी वीडियो नहीं बनाया। मैं नहीं चाहता कि हमारे भाई बहन जो हैं वो परेशान हो, हमारे अभिभावक परेशान हो, छोटे मोटे ऑर्डर को देख करके वो डर जाएँ। बस हम लड़ रहे हैं, हमें अपनी लड़ाई पे भरोसा रखना चाहिए। तो आइए हम आपको जो मेक मेन चीज़ है वो आपको बताते हैं। जो मुख्य चीज़ है वो हम आपको ये बताने वाले हैं कि डायरी नंबर दस आठ आठ एक दो हज़ार बाईस, the state of Uttar Pradesh versus Abhishek Srivastava, ये याचिका सरकार की थी। और इसमें आपने देखा कि इसकी एसएलपी नंबर आने के बाद इस पर कंप्यूटर जनरेटेड डेट दिखाई देने लगी ग्यारह सात दो हज़ार बाईस की, यानी कि tentative date likely to be listed में। अब सवाल ये था, लोग ये कह रहे थे कि RISHABH MISHRA द्वारा डाली गई याचिका साथ में नहीं हियरिंग होगी, कोई सवाल ही नहीं होता, होगी ही नहीं। तो हमने लेकिन बार बार कहा कि हमारा प्रयास है कि सिमिलर मैटर है, साथ में ही टेकअप हो और साथ में ही सुनवाई हो, तो आपको उस चीज़ को मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये हमारी एक याचिका है, diary number seven eight two nine दो हज़ार बाईस, Anurag Yadav the state of Uttar Pradesh, हमने आपको इसके बारे में बताया था। इसके एसएलपी नंबर भी हमने आपको अभी जिक्र किया था, आई थी पिछले वीडियो में। अब आइए आप नीचे देखिए, इसमें भी likely to be listed date, यहाँ पे टेंटेटिव डेट देख पा रहे होंगे आप, ग्यारह सात दो हज़ार बाईस, likely to be listed on tentative date, ये भी आपको दिखाई पड़ रही होगी कंप्यूटर जनरेटेड में। सरकार की भी याचिका पे आपने यही देखा, हमारी याचिका पे भी आपने यही देखा है, इस याचिका पे भी यही चीज़ आपको शो कर रहा है।
अब आपके मन में थोड़ा भ्रम निकला होगा कि अगर सरकार की याचिका में लाइकली टू बी लिस्टेड है तो इस याचिका में भी है, तो क्या अभी भी आपको लगता है कि सरकार के साथ हमारी हियरिंग नहीं होगी? अभी भी अगर किसी साथी के मन में भ्रम चल रहा है तो ठीक है, आने वाला समय तय करेगा कि क्या स्थितियां होंगी। हम भी बहुत ज़्यादा भविष्यवाणी नहीं करेंगे, बस आपको जो किया जा रहा है टीम द्वारा वो चीज़ें हम आपको अवेलेबल करा रहे हैं। अगर हम आपसे और याचिकाओं का जिक्र करें तो RISHABH MISHRA बनाम द स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश में अभी इसमें एसएलपी नंबर के बाद टेंटेटिव डेट नहीं शो कर रही है, इसमें भी चीज़ें बहुत जल्द आपको सार्थक दिखाई देंगी। अगर हम बात करें डिफेक्टों की तो सिर्फ और सिर्फ एक याचिका की डिफेक्ट जो है पेंडिंग में है आपको, वो है Harinath versus the state of Uttar Pradesh वाले पे आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा। बाकी सारी की सारी याचिकाओं के डिफेक्ट जो है रिमूव कर दिए गए हैं, सिर्फ एक का पेंडिंग है। क्यों पेंडिंग है? ये माननीय अधिवक्ता महोदय का अपना, आ, नज़रिया होता है, अपना तरीका होता है काम करने का, उसमें हम और आप हस्तक्षेप नहीं कर सकते। वो अपनी रणनीति के तहत काम करते हैं और बहुत सारी रणनीतियाँ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होती है जिन्हें माननीय सोशल, अ, माननीय, अ, जो भी, अ, साथीगण हैं आप सभी के समक्ष में ऐसे इतने बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पे जो है नहीं रख सकता, क्योंकि चीज़ें बहुत होती हैं जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आती हैं, दिक्कतें होती हैं, इस वजह से उन सारी चीज़ों को हम आपको नहीं बता पाते हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आपके अंदर से जो डर रहा है, चीज़ें जो आपके अंदर हैं, उस सारी चीज़ें डरों को आप बाहर निकालें, आप बेहतर तरीके से आप नॉर्मल अपने आप को बिहेव में लाएं, नॉर्मल तरीके से रहें। बाकी टीम अपना काम कर रही है, हम शांत जरूर रहते हैं लेकिन काम हमारा दिखता है और हम इस चीज़ को आप सभी को बस भरोसा दिला सकते हैं कि हम बेहतर करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं और महादेव ने साथ, साथ दिया तो अगर हम सही तरीके से काम किए ईमानदारी से तो वाकई में रिजल्ट भी हमारे पक्ष में आएगा, चीज़ें भी हमारे लिए बेहतर होंगी। तो बिल्कुल घबराएं नहीं, हिम्मत ना हारें, हम लड़ेंगे और अंतिम सांस तक लड़ेंगे, क्योंकि पिछले दो सालों में जब हम उस समय नहीं डरे जब लोग ये कहें कि घर से बाहर निकलो, हम निकलने नहीं देंगे तुम्हें। याद है हमें वो दिन जब, अ, इलाहाबाद सिंगल बेंच में, अ, मामला चल रहा था, माफ़ करिएगा लखनऊ में स्टे हुआ था, उसमें बहुत सारी चीज़ें, परिस्थितियां हमारे विपरीत थी, प्रतिकूल थी, लेकिन उस समय भी हम लड़ रहे थे, हम डरे नहीं। तो आज हम कैसे डर सकते हैं छोटे-छोटे ऑर्डरों को लेकर के? हमारा काम है लड़ना, बाकी न्याय देना वो माननीय सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार में आता है, वो उन्हें, अ, देना है और हमारा काम है लड़ना, हम लड़ेंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। और भी मन में सवाल हो, कोई भी चीज़ें हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, मैं उसको पिकअप करूंगा और आपको जानकारी दूंगा। तो मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत-बहुत धन्यवाद।